नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpscwithnaveensaini में स्वागत है। विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे महाराणा प्रताप और महाराणा प्रताप को लेकर पार्ट टू है वो हमने कल कंप्लीट कर लिया था और आज हम पढ़ेंगे पार्ट नंबर थ्री, जिसमें आज अपने महाराणा प्रताप वाला जो टॉपिक है वो हो जाएगा आपके कंप्लीट। ठीक है, तो महाराणा प्रताप को हमने कहाँ तक पढ़ लिया था, तो देखिए हमने लास्ट टाइम यहाँ लाके छोड़ा था। लास्ट यहाँ पर ये पेज अपना ये पीडीएफ फिनिश हो गई थी, तो हमने ये पढ़ा, उसको एक बार मैं थोड़ा सा आपके वापस रिपीट कर देता हूँ, जोड़ देता हूँ अगले पार्ट से आपको। तो देखिए ये प्रताप की सेना थी, ये मान सिंह की, इधर अकबर की जो सेना थी वो मान सिंह के नेतृत्व में, इधर प्रताप की सेना है, ये हरावल भाग जो आगे का भाग और पीछे का भाग चंदावल वगैरह, ये मैंने आपको कल बता लिया, बता दिया। अब हुआ क्या था कि जब महाराणा प्रताप है वो सीधे मान सिंह के तरफ इन्होंने कूच किया और mughal सेना को चीरते हुए बड़े ही अपने शौर्य का प्रदर्शन किया और जाकर मान सिंह को घेर लिया। और यहाँ पर प्रताप ने बोला था मान सिंह को कि भाई दिखाओ अपनी वीरता दिखाओ मान सिंह। और फिर प्रताप ने, प्रताप का जो हाथी था चेतक, उसके आगे क्या लगी हुई थी, वो प्रताप का जो घोड़ा था, सॉरी घोड़ा चेतक, उसके क्या लगी हुई थी, हाथी की सूंड लगी हुई थी। तो इससे ये मान सिंह का हाथी भी क्या हो गया था, कंफ्यूज हो गया था। और बाद में जो महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक ने अपने दोनों पैर रखे इसके आगे सूंड के पा, आ, सूंड के ऊपर, और फिर प्रताप ने अपना अस्सी किलो का भाला फेंका मान सिंह पर। लेकिन मान सिंह ने अपने हाथी था मान सिंह का, उसके दोनों ओर क्या बने हुए थे, ऐसे जो लोहे के बॉक्स बने हुए थे, उनमें वो कूद गया, जिससे ये मान सिंह बच जाता है। इसके बाद में प्रताप है वो मुगलों से चारों ओर से घिर जाते हैं। तब इनके पास में जो जाला बिद्दा है वो आते हैं और बाकी वीर भी आते हैं, बताते हैं कि राणा जी आप मुगलों की सेना से घिर चुके हो, आपका जीवित रहना मेवाड़ के भविष्य के लिए अति आवश्यक है, अतः आप जो युद्ध भूमि से बाहर निकल जाइए और हम हैं वो बाकी का जो कार्यभार है वो संभालते हैं। तो फिर बड़ी मुश्किल से प्रताप जी को मनाते हैं। फिर जाला बीदा प्रताप जी का मुकुट धारण करता है और प्रताप यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। ये हमने कल पढ़ लिया था। और क्या पढ़ा हमने कल, हमने ये पढ़ा कि भाई प्रताप जब यहाँ से युद्ध भूमि छोड़कर जा रहे थे तब इनको जाते हुए दो और कई जगह लिखा हुआ मिलता है कि चार जो सैनिक थे उन्होंने देख लिया था। कुल मिलाकर mughal सैनिकों ने देख लिया, तो उन्होंने इनका क्या किया था, पीछा किया था। और जब ये प्रताप के घोड़े चेतक ने मान सिंह के हाथी पर अपने जो पैर रखे, मान सिंह के हाथी का नाम क्या था, मर्दाना, मर्दाना नाम का हाथी था। इस पर जब अपने पैर रखे तो इस मर्दाना हाथी के सूंड थी और जो दांत थे, दांत के पास में क्या लगे हुए थे, वो तलवारें लगाई हुई थी, जिससे चेतक का जो पांव है वो क्या हो गया था, पांव पर चोट लग गई थी, इसलिए चेतक घायल भी हो गया था। तो चेतक जैसे तैसे दौड़ता है और जब महाराणा प्रताप पीछे देखते हैं कि भाई हाँ mughal, मुगलों की जो सेना है वो पीछे आ रही है, कुछ सैनिक है वो इनके पीछे लगे हुए हैं, तब ये चेतक भी इस खतरे को भांप लेता है। चेतक अपनी पूरी जो ताकत लगाकर दौड़ता है, दौड़ता हुआ जाता है और आगे एक नाला आता है, तो उस नाले को कूद कर बड़ा लंबा नाला था कि भाई इतना चौड़ा था कि भाई ये मुगलों के जो घोड़े नहीं कूद पाते, लेकिन इसने अपनी पूरी ताकत लगा के और घोड़ा है वो इस नाले को फांद लेता है और यहीं पर चेतक की क्या हो जाती है, मृत्यु। और ये जहां पर चेतक की मृत्यु हुई वहां पर आज के दिन भी चेतक की जो समाधि बनी हुई है और ये जगह है, इस जगह का जो नाम भी आपको कई जगह के लिए देखने को मिलेगा, आपको बलीचा नाम था। क्या नाम था? बलीचा। और बताते हैं कि पीछे जो सैनिक आ रहे थे उनको एक भाई था महाराणा प्रताप का, उस भाई का नाम क्या था? शक्ति सिंह। शक्ति सिंह है वो पीछे से आता है और इन मुगलों के सैनिकों को मारता है। हालांकि ये भी mughal सेना की ओर से लड़ रहा था, लेकिन अपने भाई को घायल अवस्था में देखा तो इससे रहा नहीं गया और ये अपने भाई को बचाने के लिए आ जाता है। बताते हैं कि बाद में यहाँ पर दोनों भाई गले मिलते हैं और रोते हैं वगैरह। ये आपको मिलेगा, आपको सुनने में पढ़ने में कहीं कहीं मिलता है, वो भ्रातृ मिलन हुआ था इनका, समझ गए आप। तो यहाँ तक हमने सारा कुछ पढ़ लिया था, तो इससे आगे की स्टोरी आज हम पढ़ेंगे। अब देखिए शक्ति सिंह मुगलों की साइड क्यों था, इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं, वैसे इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी आप मतलब ध्यान में रखो तो कोई बुराई नहीं है। बताते हैं कि शक्ति सिंह और महाराणा प्रताप जब युवा अवस्था में ही थे तब कोई शिकार खेलने के लिए गए थे। मतलब युवा क्या मतलब बाल्य अवस्था ही समझ लो, किशोरावस्था समझ लो, तेरह से अठारह के बीच की उस अवस्था में थे। तो दोनों शिकार खेलने गए। बताते हैं कि तब इन दोनों के बीच में क्या हुआ, इन दोनों ने एक सुअर का शिकार किया। बताते दोनों ने साथ में ही तीर चलाया और साथ में ही तीर वहां लगा। तो महाराणा प्रताप ने बोला कि ये मेरा हुआ भाई, अब शिकार मैंने किया, और इसने बोला कि मैंने किया। ऐसा करके दोनों के बीच में वहीं से बचपन से ही मनमुटाव हो जाता है और बाद में शक्ति सिंह किस साइड चला जाता है, अकबर की साइड। लेकिन फिर अपने भाई को घायल अवस्था में देखता है तो उसका भी दिल पिघल जाता है। तो ये चीज़ थी। अब इसके आगे की स्टोरी क्या है उसको हम पहले एक साफ पेज पर समझेंगे अच्छे से। उस स्टोरी को आप सुनना ध्यान से और लास्ट में हम उसको पढ़ेंगे नोट्स में, जैसे कि हमने पिछले पार्ट्स में पढ़ा था। और जो विद्यार्थी नए हैं, सीधा इस पार्ट में घुसे हैं, तो वो ये गलती ना करें, वो पहले पार्ट नंबर टू देखें और उसके बाद में पार्ट नंबर थ्री देखें, तब आपको एकदम शानदार समझ में आएगा। ठीक है विद्यार्थियों, तो आइए एक सिंपल पेज लेते हैं। अब देखिए युद्ध हुआ, युद्ध के बाद में वो घोड़ा वाला भ्रातृ मिलन वो हो गया। बताते हैं कि यहाँ पर शक्ति सिंह ने दिया उनको अपना घोड़ा और फिर ये महाराणा प्रताप यहाँ से जाते हैं। एक गांव है कोल्याली गांव, कोल्याली गांव ऐसा लिखा हुआ मिलेगा आपको कई जगह, तो वहां जाकर कोल्यारी, कोल्यारी गांव में जाकर अपना क्या करवाते हैं वहां पर उपचार, उपचार करवाते हैं। ये उस समय इनके अंडर में ही था। और वहां से फिर कहाँ चले जाते हैं, कुंभलगढ़ चले जाते हैं।
ठीक है, तो ऐसा सुनने को मिलता है। ठीक है, अब देखो, अब आगे हुआ कि इस युद्ध के बारे में मैं आपको और बता दूं कि जो ये हल्दी घाटी का युद्ध था, इसको अबुल फजल ने क्या कहा कि ये तो खमनोर का युद्ध है। अबुल फजल ने हल्दी घाटी के युद्ध को कहा था खमनोर का युद्ध। और जो अल बदायूनी है, अल बदायूनी ने कहा था इसे गोगुंदा का युद्ध। ये सब आपको लिखा हुआ मिलेगा नोट्स में, आप बस सुनिए। अल बदायूनी ने इसे गोगुंदा का युद्ध कहा और जो कर्नल जेम्स टोड था उसने इस हल्दी घाटी के युद्ध को मेवाड़ की थर्मोपोली कहा। मेवाड़ की क्या कहा? थर्मोपल्ली, थर्मोपल्ली। और जो आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव है वो बताते हैं बादशाह बाग का युद्ध। इस हल्दी घाटी के युद्ध को बादशाह बाग का युद्ध भी कहा जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, और देखिए इसके बारे में क्या है। हल्दी घाटी के युद्ध के और भी कई नाम हैं, जैसे इसे बनास का युद्ध भी कहते हैं, रक्त तलाई का युद्ध भी कहते हैं, घोड़ों का युद्ध भी कहते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये चीज थी। अब देखिए अब हुआ क्या, मानसिंह यहां से क्या लेके जाता है। अब भाई बताते हैं कि मानसिंह यहां से आगे भी आता है महाराणा प्रताप का। जब इसको पता चलता है कि महाराणा प्रताप आगे चले गए तो बताते हैं वो गोगुंदा साइड वहां आया, उस जगह को घेर लिया। उसको ऐसे सूचना मिली कि भाई यहाँ पर जो महाराणा प्रताप के मिलने की संभावना है। बताते हैं थोड़े दिन यहाँ पर डेरा डाल कर बैठता है, लेकिन महाराणा प्रताप की जो सेना होती है वो पीछे से भोजन के सारे रास्ते बंद कर देती है, रात में आक्रमण करती है, छापामार प्रणाली अपनाती है। वो सारा बताया था मैंने पिछले पार्ट में, जिसे mughal सेना के जो भूखों मरने की नौबत आ जाती है। फिर ये यहाँ से वापस लौट जाते हैं। अब देखिए कई इतिहासकार बताते हैं कि इसमें ये युद्ध अनिर्णायक रहा, कई बताते हैं महाराणा प्रताप की हार हुई। अब देखो यदि आप इसको क्या समझते हो, हार कब तब होती है जब यदि राजा मारा जाए या फिर राजा को बंदी बना लिया जाए, ये दोनों ही नहीं हुआ तो इस युद्ध को हम कह सकते हैं अनिर्णायक युद्ध। और यदि आप मानो कि महाराणा प्रताप की हार हुई, तब आपको यह भी पूछा जाएगा कि महाराणा प्रताप की हार के कारण क्या-क्या हैं। तो एक बार मैं उनको बता दूं ताकि आपको ध्यान में रहे। तो महाराणा प्रताप की हार के कारण एक तो महाराणा प्रताप का स्वयं युद्ध में उतर जाना, जो गलती राणा सांगा ने की थी वही गलती महाराणा प्रताप ने दोहराई। महाराणा प्रताप को युद्ध भूमि में नहीं उतरना चाहिए, उनको एक ऐसी जगह खड़े होकर जहां से भाई पूरा युद्ध देख, देख सके, वहां से युद्ध का क्या करना चाहिए, संचालन करना चाहिए। दूसरी बात, महाराणा प्रताप की जो सेना थी, महाराणा प्रताप की सेना है वो अकबर की सेना के मुकाबले कम थी। नंबर तीन, अकबर की सेना के पास जो अत्याधुनिक वो हथियार थे, उस समय के तो अत्याधुनिक ही थे, गोले बारूद तोप बंदूक, वो इनके पास नहीं थी। और नंबर चार, अब देखो सेना है उस सेना में, अकबर की सेना में घुड़सवार ज्यादा थे, जबकि महाराणा प्रताप की सेना में क्या थे, हाथी ज्यादा थे। तो हाथी तंग घाटियों में, वहां पहाड़ों में कहाँ काम आएंगे, वहां क्या चाहिए थे, घोड़े चाहिए थे। तो ऐसे कुछ कारण देखने को मिलते हैं। आगे बात समझ में, यदि हार मानो तो हार के ये चार कारण। आगे बात समझ में आपको। अब क्या हुआ, अब इसमें बताता है अल बदायूनी स्वयं बताता है। अल बदायूनी ने तो ये युद्ध वगैरह देखा, यहाँ पर आया हुआ था अल बदायूनी, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब ये आया अपने साथ लेके आया था इसको अल बदायूनी को, ये अकबर के सेना में ही रहता था अल बदायूनी। मैंने बताया ना आपको कल कि इसका काम है नोट्स बनाना। ये अपने गुरु जो ग्रंथ था, ग्रंथ का नाम है मुंतखब उत तवारीख, उस ग्रंथ में लिखता है कि जब हम यहाँ से वापस गए, हमारी mughal सेना यहाँ से वापस जा रही थी, तो बताते हैं कि बीच रास्ते में जो भी मिला बोले कहाँ से आ रहे हो, कि हमने राणा प्रताप को हरा दिया, हरा दिया। तो बताया कि कोई मानने को तैयार ही नहीं था, कोई नहीं माना कि भाई आप युद्ध जीत गए या महाराणा प्रताप भी कभी हार सकते हैं क्या। तो सोच लो ये स्थिति थी। अब देखो इनको और तो कुछ हाथ लगा नहीं, यहाँ से जाते जाते महाराणा प्रताप का हाथी था राम प्रसाद, उसको अपने साथ ले गए और बताते हैं कि वहां जाने के बाद में जो राम प्रसाद था इसका नाम बदलकर अकबर ने कर दिया पीर प्रसाद। इस हाथी का नाम भी पूछा हुआ है, उपचार, उपचार कहाँ करवाया, कोलियारी गांव में, यह भी एक बार पूछा हुआ है। और देखो अब बताते हैं पीर प्रसाद नाम रख दिया और इसको भोजन वगैरह दिया, तो न तो इसने जल पिया और नहीं अन्न, अन्न जल दोनों ही त्याग दिए। और बाद में इस राम प्रसाद की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तब अकबर बताते हैं कि जिसके हाथी को ही मैं अपना गुलाम नहीं बना पाया, उसको अपने अधीन नहीं कर पाया, तो उसके स्वामी को मैं कैसे अधीन करूंगा। अब देखिए ये हाथी के नाम थोड़े ध्यान में रखना। देखो एक लूणा नाम का हाथी भी आता है, एक राम प्रसाद है, ये प्रताप वाला हाथी जिसका अकबर ने नाम बदलकर पीर प्रसाद कर दिया। गजराज, गजमुक्ता, हवाई नाम के हाथी थे। मान सिंह के हाथी का नाम मर्दाना था। तो ये चीजें। अब देखो ये 18-21 जून 1576 वाला मैंने बता दिया। अब 1576 से लेकर 1584 ईस्वी तक कंटिन्यू अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में संघर्ष चलता ही जाएगा। फिर 1585 ईस्वी से लेकर 1597 ईस्वी तक इनके बीच में और संघर्ष नहीं होगा। वो क्यों नहीं होगा उसका कारण मैं आगे बताऊंगा। और 1576 जहां हल्दी घाटी का युद्ध हुआ वहां से लेकर 84 ईस्वी तक किस पर, किस किस प्रकार से संघर्ष चलता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए अब स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। अब देखो वहां पर मान सिंह गया, बताते हैं कि अकबर नाराज हो गया, अकबर को शक भी हो गया कि ये दोनों हिंदू आपस में मिल गए वगैरह वगैरह। बताते हैं कि अकबर ने काफी दिनों तक तो मान सिंह से बात भी नहीं की थी। फिर क्या हुआ, अकबर क्या करता है, अब अकबर के बहुत गहरा सदमा लगा कि यार मैं हार गया, जीता कैसे नहीं, मैं इतना बड़ा ये सम्राट हूँ, वो हूँ। तब बताते हैं कि 15 अक्टूबर 1576 को अकबर स्वयं बोला कि अब तुम रहने दो, अब कोई मत चलो मेरे साथ, है ना, अब मैं जाऊंगा सेना लेके, अब सेना नायक जो हूं मैं ही हूं। फिर अकबर जाता है और अकबर स्वयं मेवाड़ पर आता है और करता है आक्रमण सीधा ही उदयपुर पर, क्योंकि उसको सूचना मिलती है कि महाराणा प्रताप कहाँ है, उदयपुर में है। लेकिन महाराणा प्रताप ने ये पहले ही दिमाग में रणनीति बना ली कि भाई यदि शत्रु है वो इतना शक्तिशाली है कि उससे सीधे हम नहीं भिड़ सकते, तो उससे सीधा भिड़कर मृत्यु को गले लगाना कोई समझदारी की बात नहीं है। हम छापामार प्रणाली अपनाएंगे। यदि भाई आप मुझे चैन से नहीं रहने दोगे ना तो जीने में तुम्हें भी नहीं दूंगा। ये पद्धति अपना ली। अब ये छापामार प्रणाली अपनाते हैं, जहां जाते हैं मिलते नहीं है, फिर सेना पर टुकड़ियों में कहीं पर भी जंगलों में से आक्रमण कर देते हैं, फिर भाग जाते हैं। ये पद्धति अपना ली। अब हुआ क्या, अकबर आया उदयपुर, किया आक्रमण, लेकिन यहाँ पर वो महाराणा प्रताप हाथ लगे नहीं, लेकिन इसने उदयपुर को क्या कर लिया, विजित कर दिया और उदयपुर का नाम बदल कर क्या रख दिया, मोहम्मदाबाद, मोहम्मदाबाद ये नाम रख दिया उदयपुर का। अब देखो छापामार प्रणाली क्या होती है, जैसे अकबर यहाँ आया, किसी भी चौकी है, मान लो अकबर के कोई सैनिक सेना नायक जो भी है, इस चौकी पर दावा बोलते हैं, तो यहाँ पर ये मिलते नहीं है, आते हैं तब तक ये कहाँ निकल जाते हैं, जंगलों में, क्योंकि जंगलों में इनको महारत हासिल थी। ये पूरा जंगल तो इनके घर थे, जंगल पहाड़ियां मेवाड़ का पूरा क्षेत्र महाराणा प्रताप का घर, और इनके जो सेना में थे आदिवासी, वो तो पेड़ों पर ही सोते खाते रहते, उनको तो वो तो चप्पे चप्पे से परिचित, पहले ही सूचना मिल जाती कि बस आ रहे हैं, तो यहाँ आते तो कुछ मिलता नहीं। अब वापस लौटते तो कभी इधर से मार पड़ती है, वापस इधर भाग जाते हैं, कभी इधर से मार पड़ती है, कभी इधर से मार देते हैं mughal सैनिकों को, फिर भाग जाते हैं। तो ऐसे छापामार प्रणाली अपना ली, इनको टिकने नहीं देते। ये आते किसी चौकी को विजित करके जाते और अपने थोड़े बहुत सैनिक छोड़ते 150, तो बाकी सेना के जाते ही ये महाराणा प्रताप के सैनिक आते और इनको मार देते और वापस चौकी को क्या कर लेते, अपने कब्जे में कर लेते। इस प्रकार ये छापामार युद्ध प्रणाली होती थी। समझ में आ गई बात? अब देखो अब क्या करेगा अकबर, और अभियान भेजेगा। अब खुद आ गया, कुछ हाथ नहीं लगा, फिर आके बोला मान सिंह को कि अरे यार मान सिंह सच में यार वो तो मेरे भी हाथ नहीं लगा, बड़े यार खतरनाक किस्म के आदमी है, मारते भी बहुत हैं, छापामार युद्ध प्रणाली काम में लेते हैं, आ-, आते समय जाते समय कब सैनिकों को मार देते हैं पता ही नहीं चलता, सॉरी बॉस, ठीक है। अब क्या होता है आगे और अकबर भेजेगा अभियान। अब अकबर अभियान भेजता है शाहबाज खान के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? शाहबाज खान।
आप समझते जाइए। देखो ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये सब पीडीएफ में लिखा हुआ है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी और टेलीग्राम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो आपको चिंता कुछ नहीं करनी, आपको बस दिल थाम के और कहानी को सुनिए। मतलब जैसे आपको लगना चाहिए कि आपके कोई मूवी देख रहे हो वैसे, तब ये आपके दिमाग में क्या होंगे, स्थायी होंगे। तो आगे पढ़िए। अब देखो शाहबाज खान के नेतृत्व में ये है अभियान भेजेगा और तीन अभियान भेजेगा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। अब देखो पहले अभियान के बारे में चर्चा करते हैं, कब भेजा, क्या हुआ। पहला अभियान है वो 1577 में भेजा, 1577 ईस्वी में आया वो यहाँ पर, और सीधा आते ही शाहबाज खान ने कुंभलगढ़ के जो दुर्ग था उसको क्या कर लिया, घेर लिया। इसको घेरे रखा, घेरे रखा, अंत में वो गेट वगैरह खुले और क्या हुआ, युद्ध हुआ, घमसान युद्ध हुआ इनके बीच में। और बताते हैं कि 3 अप्रैल 1578 को, 3 अप्रैल 1578 को इसको जीत लिया। किसने जीत लिया? शाहबाज खान है, इसकी जीत होती है, ये विजित होता है। लेकिन महाराणा प्रताप फिर कहाँ चले गए? पहाड़ियों में चले गए। महाराणा प्रताप इसको हाथ लगे नहीं। और हुआ क्या, यहाँ पर जो भान सोनगरा था, महाराणा प्रताप की ओर से जो युद्ध लड़ता है ना हल्दीघाटी में, वही भान सोनगरा, वो भान सोनगरा यहाँ युद्ध करता करता क्या हो जाता है, शहीद हो जाता है। फिर इनको सिर्फ क्या मिला, कुंभलगढ़। अब कुंभलगढ़ जीत तो लिया, लेकिन महाराणा प्रताप हाथ नहीं लगे, वो चले गए पहाड़ियों में और भान सोनगरा की हो जाती है, यहाँ भान सोनगरा शहीद हो जाता है। अब ये जीतता है 1578 ईस्वी में, ये जीत के वापस गया अकबर के पास कि भाई हाँ भाई हमने जीत लिया। कि बोले यार जीत तो लिया तो ठीक है, वो महाराणा प्रताप कहाँ है? कि वो तो नहीं मिले साहब। तो बोले क्या करें जीत के वापस देख पीछे, तो वहां पहुंचेंगे नहीं ना तब तक ये वापस कब्जा कर लेंगे। और 1578 ईस्वी में यही हुआ, ये 3 अप्रैल 1578 ईस्वी को जीत के गया और महीने दो महीने में ही महाराणा प्रताप की सेना ने आकर धावा बोला, जो बचे कुचे सैनिक थे उनको मारा और कुंभलगढ़ को ले लिया अपने अंडर में। अब ये क्या करता है, ये वापस 1578 में ही फिर से अभियान भेजते हैं शाहबाज खान के नेतृत्व में कि जा वापस जा, जीत के आया नहीं तब तक पीछे उन्होंने कब्जा कर लिया। ये 1578 ईस्वी में ही दूसरा अभियान और आता है, लेकिन ये अभियान भी असफल रहता है। इसमें भी जो राणा प्रताप है वो इसके हाथ नहीं लगते हैं। फिर इसने तीसरा अभियान और भेजा 1579 ईस्वी में, कंटिन्यू भेजे तो फिर भेजा, और फिर ये शाहबाज खान क्या रहता है, ये सफल रहता है। अब इन अभियानों में क्या हुआ, पहले अभियान में शाहबाज खान के आक्रमण के बाद से महाराणा प्रताप है वो गुजरात की तरफ चले गए। समझ गए आप, जैसे ये आक्रमण किया, पहला आक्रमण हुआ, महाराणा प्रताप गए पहाड़ियों में। उसके बाद में महाराणा प्रताप की सेना ने इसको वापस जीत लिया, लेकिन महाराणा प्रताप है वो कहाँ चले गए, इधर गुजरात साइड चले गए। और इनको मालूम नहीं था कि अब किसी को मालूम नहीं महाराणा प्रताप कहाँ है, बस इनकी सेना है वो इनके कमांड पर काम कर रही है और इनका सीधा कनेक्शन हो जाता है इनके जो ऊपर रहते हैं सीनियर उनसे। अब ये यहाँ पर आते हैं और महाराणा प्रताप मिलते नहीं, तो ये क्या होता है, असफल होते रहते हैं इनके अभियान।
ठीक है, तो कई इतिहासकार इस बात को भी बताते हैं। आगे बात समझ में, पहले आए, जीता तो था किले को, लेकिन क्या हुआ, महाराणा प्रताप चले गए पहाड़ियों में, फिर और भेजा दो बार, लेकिन दोनों बार असफल रहा। ये चीज आपको बता दी। अब देखो हुआ क्या, पहले अभियान के बाद से ही महाराणा प्रताप तो किधर हैं, इधर गुजरात साइड है, इनको मालूम नहीं है mughal सेना को। अब ये इस साइड आ जाते हैं, इस साइड क्या घटना होती है, जब महाराणा प्रताप पहले अभियान के बाद गुजरात साइड आ गए और पीछे ये अभियान इनके असफल हो रहे हैं, सेना लड़ रही है, और जैसे ही सेना वापस जाती है ये वापस क्या कर रहे हैं, इनके सैनिक कब्जा कर रहे हैं। तो इस साइड जब महाराणा प्रताप आ गए, इधर एक गांव है, उस गांव का मैं नाम बताता हूं आपको, चूलिया गांव नाम है, चूलिया नाम का गांव है, यहीं पर है चूलिया गांव। इस चूलिया गांव में इनकी मुलाकात होती है भामाशाह से। भामाशाह बोलते हैं कि राणा जी इधर कैसे, कि अरे देखो एक बार तो वो शाहबाज खान आया अभियान लेकर कुंभलगढ़ दुर्ग में बान सोनगरा वगैरह मारे गए, मैं भागा पहाड़ियों में, वहां से वापस सेना संगठित करते हैं, फिर से आक्रमण करके कुंभलगढ़ को ले लिया कब्जे में। उसके बाद मुझे मालूम चल गया कि भाई ये अभियान रुकने वाले नहीं है, तो मैं अपनी सेना को संगठित करने के लिए वगैरह वगैरह मैं इस साइड गुजरात साइड आया हुआ हूँ अभी, ठीक है, और पीछे ये काम चल रहे हैं। तो ये सारी जब स्टोरी पता चलती है भामाशाह को, तो भामाशाह क्या करते हैं, इनको तन मन धन सबसे क्या देते हैं, इनको सहयोग देते हैं। आपको पता है भामाशाह ने खूब ढेर सारा धन दिया, बोले कि क्या करें अब भाई, अब पैसा कब आएगा आप बताओ। चित्तौड़गढ़ है वो पहले से ही उदय सिंह के समय शाखा हुआ, तब से किसके पास है, अकबर के पास। उदयपुर को अकबर ने और जीत लिया। कुंभलगढ़ पर लगातार ये शाहबाज खां आ रहा है, भाग रहा है, आ रहा है, भाग रहा है। जब तक नियमित शासन नहीं होगा तब तक क्या नहीं होगी, इनकम नहीं होगी, और इनकम के बिना सेना कहाँ से आएगी। कोई सैनिक है तो उसको सैलरी देनी पड़ेगी ना, तभी जाके वो लड़ेगा। तब भामाशाह ने इनकी जो धन की कमी है उसको किया दूर, इनको ढेर सारा धन देते हैं और बताते हैं कि भाई हम भी पूरी तरीके से आपके साथ हैं और आप मेवाड़ का क्या करो, उद्धार करो, मेवाड़ को सुरक्षित रखो आप, बस पैसा ले जाओ आप और कुछ नहीं। तो ये भामाशाह इनको ढेर सारा धन भी देते हैं। फिर महाराणा प्रताप ने क्या किया, धीरे धीरे सेना बनानी शुरू की। अब महाराणा प्रताप कहीं कोई निश्चित डेरा नहीं है कि वहां जाके बैठ जाएंगे, है ना। अब बस जंगलों में घूमते हैं, सेना को एकत्रित करते हैं, वहीं प्रशिक्षित करते हैं, सैलरी वगैरह दे रहे हैं क्योंकि भामाशाह की तरफ से फंड आ रहा है। तब ये चीज़ होती है। इसी कारण से भामाशाह है वो मेवाड़ के रक्षक कहलाए थे। मेवाड़ का रक्षक भी कहते हैं भामाशाह को, और भामाशाह को मेवाड़ का उद्धारक भी कहते हैं कि भाई मेवाड़ का उद्धार कर दिया महाराणा को धन देकर। कर्नल जेम्स टोड ने भामाशाह को मेवाड़ का दानवीर कर्ण भी कहा है। तो ये चीज है। अब इसके बाद में क्या होता है, इसका अभियान ये फेल हो गया, तीसरा भी फेल हो गया। आया वापस आया पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में, आते पूछा क्या रे शाहबाज खां तीसरी बार जाके आया, कुछ हाथ लगा? कि नहीं महाराज हाथ ही नहीं लगे, पता नहीं कहाँ है वो, तो मिले ही नहीं हमको। हम जाते हैं वहाँ थोड़ा बहुत जीत के आते हैं चौकियाँ वगैरह किले, और वापस जाते हैं तब तक महाराणा प्रताप के आगे सैनिक बैठे तैयार मिलते हैं, वो पहले से ही जीत लेते हैं। हम आते हैं यहाँ, वो फिर से हमारे सैनिकों को मार देते हैं। फिर मैं वापस जाता हूँ, वहाँ जीतता हूँ करता हूँ, तब तक वो पहाड़ों में चले जाते हैं, कुछ सैनिक छोड़ के आता हूँ, वो पीछे से आके उनको मार देते हैं। मैं तो परेशान हो गया। तो अकबर कहते तू रहने दे भाई, तेरे से कुछ नहीं होना है ना।
उसके बाद में क्या करता है, अकबर भेजता है अब्दुल रहीम खान खाना को। अब्दुल रहीम खान खाना, इसको बुलाया कि बेटा इधर आ, ठीक है। ये बेटा ही था। बेटा क्यों था बताऊं, देखो अब छोटी सी स्टोरी है, साइड में बता देता हूं बेटा क्यों है। ये अब्दुल रहीम खान खान खाना कौन था? ये बैरम खां का बेटा था। बैरम खां, बैरम खां का क्या बेटा कौन था? ये बेटा था अब्दुल रहीम खान खाना, ठीक है। तो अब क्या हुआ, ये बैरम खां था ना, इसी के नेतृत्व में, इसी के संरक्षण में अकबर का क्या हुआ, पालन पोषण हुआ। अकबर को मतलब गुर वगैरह सिखाना करना, मतलब संरक्षण पूरा का पूरा किसने किया था? बैरम खान ने किया था बचपन से। अकबर के बचपन से ही संरक्षक कौन था? बैरम खान था। लेकिन बैरम खान जब ये अकबर है ना, पहले तो इनकी थोड़ी सलाह वगैरह मानता था, लेकिन जब ये थोड़ा बड़ा हो गया तो अकबर ने कहा, सोचा कि यार बैरम खान का प्रभाव है वो दिनों दिन बढ़ता जा रहा है अपने एरिया में। तो ये बैरम खान को कहता है कि बस अब आप रहने दीजिए, है ना, अब मैं मेरा काम मैं खुद ही करूंगा, आप हज करने चले जाओ। और इनको हज करने के लिए भेज देता है कि आप जाओ यहाँ से, तीर्थ यात्रा वगैरह करो, जहाँ कहीं पर भी जाओ, मस्जिदें जहाँ पर भी है, जो हज वगैरह होते हैं इनके पवित्र स्थान, वहाँ जाओ और भगवान की भक्ति करो आप, ठीक है। तो ये इनको यहाँ से भेज देता है और पीछे से जो बैरम खां की जो मिसेज होती है, इनकी वाइफ होती है, पत्नी, इससे अकबर क्या कर लेता है, निकाह कर लेता है। तो ये बेटा हो गया ना, आगे स्टोरी समझ में। अब देखो अब्दुल रहीम खान खाना को बुलाया कि बेटा देख, शाहबाज खान से कुछ हुआ नहीं और पंद्रह सौ उन्यासी और हो गई, अब तुम जाओ। तब पंद्रह सौ अस्सी और इक्यासी में अब्दुल रहीम खान खाना के नेतृत्व में ये क्या करता है, अभियान भेजता है। अभियान भेजता ही रहेगा। देखो अब अभियान भेजता है, अब हुआ कि अब्दुल रहीम खान खाना गया, खान खाना, और ये गया। ये क्या करते थे, जब जाते थे ना अभियान पर तो अपनी बेगम वगैरह को साथ ही ले जाते थे कि भाई देखो कहीं रास्ते में याद आ जाए, साथ ही रखो इनको। तो ये बेगम को लेके गए साथ ही, बेग में वगैरह और थी बहुत सारी, बेग में कर लो बेगम क्या बहुत सारी थी, तो साथ में लेके गए। और वहां पर हुआ क्या, ये कहीं डेरा डाल के रुके रास्ते में, और उधर अमर सिंह का, जो अमर सिंह था महाराणा प्रताप का क्या था, बेटा था, बहुत ही वीर था। इसके बारे में इतिहास में बहुत कुछ सुनने को मिलता है कि ये अमर सिंह इतना ताकतवर था कि चलते घोड़े को जमीन पर भाला मार के रोक देता था। तो आप समझ लो कितना पावरफुल था, ठीक है। और बताते हैं कि जब किसी पे वार करता था तो घोड़े के सहित ही दो टुकड़े कर देता था, मतलब जैसे सिर पे तलवार मारी और सीधा घोड़े सहित ही दो टुकड़े, तो इतना पावरफुल था ये अमर सिंह। ये भी बहुत वीर था। तो इसने क्या किया, इसके डेरे पे बोला हमला, जहां पर भी डेरा डाल के बैठे थे ये, और इसकी सारी की सारी जो बैग में थी ना उनको बंदी बना लिया और लेके आ गया महाराणा प्रताप के पास कि ये लो पापा, वो तो अभियान भेजा था अकबर ने और ये रास्ते में आ रहे थे आपको मारने के लिए, बंदी बनाने के लिए कि भाई उनको बंदी बना लें और ले जाएं, और मैंने इनके सारा जो हरम था ना उसी को उठा के लेके आ गया।
अब अमर सिंह ने यहाँ मारा पहले भिगो भिगो के यहाँ अब्दुल रहीम खान खाना के सैनिकों को, और यहाँ से लेके आया इनकी सारी की सारी बेगमों को पूरा हरम ही उठा लाया कि ये लो पिताजी। तो महाराणा प्रताप इसको डांटते हैं कि ये मूर्ख, ये तूने क्या किया, महिलाओं के साथ इस प्रकार से व्यवहार करते हैं, आदर सम्मान से पेश आते हैं, ये हमारे मेवाड़ के जो शान है उसके खिलाफ है, हम महिलाओं की इज्जत करते हैं, जाओ जहां से लेके आए हो वहां इनको से सम्मान वापस छोड़ के आओ। तब अमर सिंह वापस जाते हैं, बताते हैं कि इन महिलाओं को वापस यहाँ भेज दिया, इनकी जो बैग में थी ना उनको वापस से सम्मान भेजा। तो बताते हैं जब ये बात अब्दुल रहीम खान खाना को पता चली तो वो महाराणा प्रताप से इतना प्रभावित हुआ कि उसने कभी ऐसा शासक सुना ही नहीं। अब मुगलों के क्या थी, जो दिखा बस उठा लो अपने ले आओ हरम में। तो इसने कहा ये तो पूरा ले ही गए अपने वहां, और फिर भी वहां से से सामान। बेगमों को पूछा कि क्या ये हकीकत है कि बिल्कुल साहब पूरा से सामान लौटाया है हमको और यहाँ तक छोड़ के गए हैं, वो भी आदर सहित। तो अब्दुल रहीम खान खाना के होश उड़ गए कि भाई इतना मतलब शानदार आदमी है महाराणा प्रताप, ये तो फैन हो गया इसका। ठीक है, अब ये यहाँ पर कोई अभियान अभियान नहीं कर रहा है, बस फॉर्मेलिटी कर रहा है अब्दुल रहीम खान खाना, बस महाराणा प्रताप महाराणा प्रताप, बस इन्हीं का नाम रट रहा है, फैन हो गया इनका। ठीक है, अब देखो महाराणा प्रताप इसीलिए तो इतिहास में इतने प्रसिद्ध है, वरना राणा सांगा और भी खूब हुए वीर लड़ने वाले, तो फिर भी इतने फेमस है महाराणा प्रताप। आज के दिन भी हिंदुस्तान में कहीं चले जाओ, कोई भी बोलेंगे राजस्थान, मतलब एक नंबर पर नाम आएगा कि महाराणा प्रताप। समझ गए आप? तो ये चीज थी। अब अब्दुल रहीम खान खाना फिर यहाँ से चला गया वापस, अभियान वगैरह कुछ किया नहीं, पीछे से बुला लिया अकबर ने कि अकबर को पता चल गया कि अब इसे कुछ होने वाला नहीं है, बुलाए वापस के क्या हुआ, पकड़ के लाए कि साहब अब इस ऐसे आदमी के खिलाफ तो मेरे से तलवार उठाई नहीं जाती। तो बोले कि चल बेटा तुम भी रहने दे, अब कुछ और देखेंगे। अब होता क्या है, एक युद्ध होता है। अब युद्ध कैसे होगा देखिए, एक ये जब वापस आ गया उसके बाद में सुल्तान खान को भेजता है कौन, अकबर। सुल्तान खान, क्योंकि ये अभियान तो लगातार भेजेगा। सुल्तान खान, सुल्तान खान है वो कौन है, ये अकबर का चाचा है। कौन है, अकबर का चाचा। ये युद्ध कहाँ होता है, कैसे होता है, वो मैं अभी आपको बताता हूं नए पेज पर। अब देखिए यहां पर देख लो, यहां बता दूं, अब ये जो अब्दुल रहीम खान खाना है वो वापस पंद्रह सौ अस्सी इक्यासी में आया और ये वापस चला गया। अब देखो अब किसको भेजता है अकबर। अकबर अब भेजेगा अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। अब भेजता है अपने चाचा सुल्तान खान को। अब सुल्तान खान और महाराणा प्रताप, जो महाराणा प्रताप का बेटा है अमर सिंह, इनके बीच में एक युद्ध होगा और उस युद्ध का नाम है दिवेर का युद्ध। अब हुआ क्या, अकबर ने अपनी सेना सुल्तान खान के नेतृत्व में अकबर ने क्या किया, अपनी सेना भेजी सुल्तान खान के नेतृत्व में। सुल्तान खान, सुल्तान खान के नेतृत्व में भेजी। और ये सुल्तान खान अकबर का क्या था, चाचा। बोले कि अब्दुल रहीम खान खाना से कुछ नहीं हुआ चाचा, अब आप जाओ। अब ये आता है और इसका मुकाबला किससे होता है, जो महाराणा प्रताप थे, वह महाराणा प्रताप के बेटे अमर सिंह से, अमर सिंह, अमर सिंह से मुकाबला होता है सुल्तान खान का। महाराणा प्रताप की ओर से नेतृत्व कर रहा है अमर सिंह और अकबर की ओर से कौन है, सुल्तान खान। इनके बीच में युद्ध होता है अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी ईस्वी को, और इस युद्ध को कहते हैं दिवेर का युद्ध। दिवेर का युद्ध, दिवेर का युद्ध क्यों कहते हैं कि देखो राजसमंद में, राजसमंद जो जिला है, राजसमंद जिले में अरावली की पहाड़ियों के बीच में दिवेर छापरी नाम की जगह है। दिवेर छापरी और कहीं-कहीं छापली भी लिखा हुआ मिलता है। तो इस जगह पर यह युद्ध हुआ था, इस कारण से इस युद्ध को दिवेर का युद्ध कहते हैं। दिवेर का युद्ध अमर सिंह और सुल्तान खान के बीच में हुआ। इसका परिणाम यह हुआ कि अमर सिंह विजित रहा और अमर सिंह स्वयं ने अपने हाथों से सुल्तान खान को क्या कर दिया, मौत के घाट उतार दिया। और इसी वजह से अमर सिंह को चक्रवीर के नाम से भी जानते हैं। समझ गए? तो ये हुआ दिवेर के युद्ध का परिणाम। और कर्नल जेम्स टोड ने, कर्नल जेम्स टोड ने दिवेर के युद्ध को क्या कहा था, मैराथन कहा था, मेवाड़ का मैराथन। ये चीज ध्यान में रखना, कर्नल जेम्स टोड ने दिवेर के युद्ध को तो कहा था मेवाड़ का मैराथन और हल्दी घाटी के युद्ध को कहा था मेवाड़ की थर्मोपल्ली। अब ये थर्मोपल्ली और जो मैराथन है ये क्या है, ये जैसे अपने यहाँ पर पानीपत और तेरा-, तराइन के मैदान है हरियाणा में, वैसे ही ये थर्मोपल्ली और जो मैराथन है ये आपके जो ग्रीक कंट्री है, ग्रीक कंट्री, कंट्री साइड ये क्या है, यह भी मैदान है। समझ गए? और कर्नल जेम्स टोड भी उधर का है, तो वो तुलना करेगा तो वो अपने वहां से तो करेगा ना। जैसे आप कहीं जाते हो और आप बोलो कि ये क्या है, कि अरे ये तो अपने नागौर वाले उस किले जैसा है, तो आप तुलना किससे करोगे, जो चीज आपकी पहले देखी हुई है कहीं पर। तो इस कर्नल जेम्स टोड के ये थर्मोपल्ली और मैराथन के ये जगह देखी हुई है पहले से ग्रीक कंट्री साइड, तब ये यहाँ पर कुछ देखता है तो उसकी तुलना किससे करता है, अपनी उस जगह से। इसलिए वो मेवाड़ को देखा इस युद्ध को और बोला कि ये तो मेवाड़ का क्या है, मैराथन है। हल्दी घाटी वाली के बारे में सुना, देखा, पढ़ा तो बोला कि ये तो मेवाड़ की थर्मोपल्ली है। समझ गए? तो ये चीज है। आगे बात समझ में? ये सब कुछ आपको नोट्स में लिखा हुआ मिलेगा, आप तो बस सुनिए जो कथा कहानियां हैं ये। अब देखो दिवेर के युद्ध से क्या होता है, दिवेर के युद्ध से महाराणा प्रताप के जो विजयों की शुरुआत होनी शुरू हो ज-, शुरू होती है ना, शुरुआत हो जाती है। अब इसके बाद में महाराणा प्रताप जीतेंगे ही जीतेंगे। अभी तो क्या है, चित्तौड़, उदयपुर सारा कुछ किसके अंडर में है, अकबर के, और ये पहाड़ियों में घूम रहे हैं अपनी सेना लेके। अब ये क्या करेंगे, अपने किले चौकियां हैं उनको जीतना शुरू कर देंगे दिवेर के युद्ध के बाद, और यहीं से इनकी युद्ध का जो जीत का बिगुल बजेगा। समझ गए। अब देखो दिवेर के युद्ध से महाराणा प्रताप के विजयों की क्या होती है, पुनः शुरुआत होती है। और पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी आते आते पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में क्या हो जाएगी, महाराणा प्रताप की मृत्यु हो जाएगी। अब देखो पंद्रह सौ अपन यहां तक तो पहुंच ही गए, पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में क्या हो गया, ये दिवेर का युद्ध हो गया। अब दिवेर के युद्ध के बाद में अकबर एक और अभियान भेजेगा। अब अकबर किसको भेजेगा कि भाई देखो सुल्तान खान चाचा मारा गया, रहीम खान खाना से कुछ हुआ नहीं, तो अब पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में, पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में जो जगन्नाथ कछावा, जगन्नाथ कछावा, जगन्नाथ कछावा और एक इसके साथ और भेजा, ये सिर्फ हिंदू हिंदू को नहीं भेजता, जगन्नाथ कछावा और सैयद राजू, सैयद राजू के नेतृत्व में एक और अभियान भेजता है। लेकिन ये अभियान भी क्या रहता है, ये सफल रहता है। बताते हैं कि इस अभियान में जगन्नाथ कछावा की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब देखिए जगन्नाथ कछावा की जो मृत्यु होती है ना, वो कोई लड़ाई की वजह से मृत्यु नहीं होती है, ये जगन्नाथ कछावा अपनी मौत ही मरता है, समझ गए। और जगन्नाथ कछावा की मांडल में छतरी बनी हुई है, कहां पर, मांडल में, जहां मृत्यु होती है वहां इसकी छतरी बना देते हैं, जहां इसका दाह संस्कार होता है वहां पर। तो इसकी छतरी मांडल में है और मांडल में इसकी बत्तीस खंभों की छतरी है, बत्तीस खंभों की छतरी। अब ध्यान में रखना जो राणा सांगा वाली है वो मांडलगढ़ में है और ये मांडल है, दोनों जगह पास पास में है, लेकिन इनके बीच में कुछ दूरी है और ये दोनों अलग अलग जगह हैं। और जो ज-, जगन्नाथ कछावा इसके बत्तीस खंभों की छतरी है और जो राणा सांगा जी थे उनके आठ खंभों की छतरी है। तो ये इनके बीच में जो डिफरेंस है ये मेनली ध्यान में रखना, कभी कंफ्यूज मत होना, समझ गए बात। ये डिफरेंस है वो आप ध्यान में रखना। ये पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में ये अकबर का क्या था, इसका अंतिम अभियान था। इसके बाद से अकबर ने कोई अभियान नहीं भेजा। तो देख लो पंद्रह सौ छिहत्तर से शुरू हुई जो ये लड़ाई थी, संघर्ष वाली अभियान भेजना वगैरह, और ये कहाँ तक चली, ये पंद्रह सौ छिहत्तर से लेकर पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी ये जगन्नाथ कछावा वाले अभियान तक ही चली। यही बात मैंने आपको पहले बताई। अब देखना पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी से लेकर और पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक अकबर की तरफ से कोई अभियान नहीं आएगा। अब महाराणा प्रताप का क्या चल रहा है, शांति काल चल रहा है, अब कोई लड़ाई टंटा कुछ नहीं। और पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में ही महाराणा प्रताप की क्या हो जाती है, मृत्यु। अब ये मृत्यु कैसे होती है, बताते हैं कि वो जो धनुष होता है उस पर वो प्रत्यंचा वो चढ़ा रहे थे, जैसे होते हैं ना उस पर जो वो रस्सी लगी हुई होती है, तीर चलाने के लिए, वो चढ़ा रहे थे तो उसकी क्या लगी, वो टूट कर उसके चोट लग गई। तो बताते हैं कि पेट में कोई आंत पर गहरी चोट लगी और उस चोट की वजह से ही वो वापस रिकवर नहीं हुई चोट, और महाराणा प्रताप की क्या हो जाती है, मृत्यु। अब मैं आपको ये जो बात बता रहा था ना पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी वाली, तो पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में जब तक महाराणा प्रताप की मृत्यु होती है तो महाराणा प्रताप एक सिर्फ चित्तौड़ को छोड़कर अपना पूरा मेवाड़ है वो अपने अधिकार में ले लेते हैं। ये चित्तौड़ है ना, ये महाराणा प्रताप ने जीते जी अपने अधिकार में नहीं ले पाई। ये चित्तौड़ कब गया इनके हाथ से? ये चित्तौड़ गया उदय सिंह के समय जो साका हुआ उस समय अकबर ने यहाँ पर कब्जा किया, तब से लेकर पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में महाराणा प्रताप की मृत्यु हो जाएगी, लेकिन ये चित्तौड़ वापस इनके कब्जे में नहीं आएगा। ये कब आएगा इनके कब्जे में? महाराणा प्रताप की मृत्यु के बाद सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में अमर सिंह जो इनका बेटा है वो मुगलों के साथ जो जहांगीर होता है उसके साथ क्या कर लेता है, संधि कर लेता है, तब जाकर ये चित्तौड़ इनको वापस मिलता है। लेकिन चित्तौड़ को छोड़कर, छोड़कर पूरा मेवाड़ इन्होंने वापस जीत लिया। तो ये कहानी थी। आ गई बात समझ में। अब देखो महाराणा प्रताप की मृत्यु होती है तो महाराणा प्रताप की मृत्यु के बाद इनका दाह संस्कार था वो किया गया था बाडोली में, संस्कार बाडोली। और बाडोली में इनकी आठ खंभों की छतरी बनी हुई है जो अमर सिंह ने बनाई थी। और महाराणा प्रताप सत्तावन वर्ष की उम्र में इनकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। सत्तावन साल जिए। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा हुआ है, ये ध्यान में रखना। प्रताप को क्या क्या कहते हैं? महाराणा प्रताप को हल्दी घाटी का शेर भी कहते हैं और मेवाड़ केसरी भी इनको कहा जाता है। आ गई बात समझ में। अब देखो मैं आपको बता दूं, इन्होंने जो राजधानियां बनाई, अब इनके बारे में मैंने ये महाराणा प्रताप कंप्लीट कर दिया। अब इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको बता दूं। एक देखो, ये पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में ये जगन्नाथ कछावा वाला अभियान आया ना, इसके बाद में पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में महाराणा प्रताप ने अपनी जो राजधानी थी वो किसको बना लिया, चावंड को बना लिया। ठीक है, चावंड को बना लिया। और ये सोलह सौ पंद्रह ईस्वी तक अब ये चावंडी रहेगी राजधानी इनके। सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में जाके वो क्या हो जाएगी, जहांगीर के साथ अमर सिंह की संधि हो जाएगी, तब तक इनकी राजधानी क्या रहेगी, चावंडी रहेगी। तो मैं आपको एक बार बता दूं कि भाई किस किस समय कौन कौन सी जगह है वो राजधानी के रूप में रही, क्योंकि ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको पूछ सकते हैं कि महाराणा प्रताप के उस समय हल्दी घाटी के समय उनकी राजधानी कौन सी थी। ठीक है, और इतिहासकारों के मध्य इस बात को लेकर मतभेद भी रहता है। क्यों? क्योंकि महाराणा प्रताप तो स्वयं पहाड़ों में छुपते घूम रहे हैं, वहां से कभी आके छापामार पद्धति अपनाते हैं और उन पर मुगल सेना को मारकर वापस भाग जाते हैं। तो वो ये घोषणा थोड़ी करेंगे क्लियर कि भाई हमारी अभी चावंड ये है, राजधानी है, हम यहाँ बैठे हैं, सारा संचालन यहाँ से कर रहे हैं। ये सब कार्य गुप्त हो रहे हैं, तो इनकी सूचना उस टाइम भी नहीं थी लोगों को, तो अब कैसे रहेगी, समझ गए? तो इसलिए इतिहासकारों को इनके बारे में क्लियर क्लियर फैक्ट नहीं मिलते, क्योंकि महाराणा प्रताप ऐसे ऑफिशियली कोई घोषणा नहीं करते थे, समझ गए? फिर भी मैं आपको एक बार बता दूं जो ऑथेंटिक फैक्ट है।
देखिए महाराणा प्रताप ने किस किस को राजधानी बनाया वो मैं लिख दूं, ये सब आपको नोट्स में लिखा हुआ मिलेगा। केलवाड़ा, गोगुंदा, कुंभलगढ़ और एक है आपके चावंड। ठीक है, अब देखो पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी के बाद से, पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में इनका वो राज्याभिषेक वगैरह हुआ। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी के बाद इन्होंने अपनी राजधानी किसको बना ली? केलवाड़ा को। ठीक है, और हल्दी घाटी के समय, हल्दी घाटी का जब युद्ध हुआ था उस समय इनकी राजधानी कौन सी थी? गोगुंदा। और हल्दी घाटी के बाद में, हल्दी घाटी का युद्ध हो गया, उसके बाद हल्दी घाटी के बाद इनकी जो राजधानी थी वो कौन सी थी? कुंभलगढ़। ठीक है, और दिवेर के युद्ध के बाद, दिवेर का युद्ध हो गया, दिवेर का युद्ध, दिवेर के युद्ध के बाद से इनकी जो राजधानी थी वो कौन सी हो गई? चावंड। क्योंकि दिवेर का युद्ध हो जाता है और दिवेर के युद्ध के बाद में वो आते हैं जगन्नाथ कच्छावा वगैरह, और उसी समय से वो क्या कर लेते हैं, अपनी राजधानी चावंड बना लेते हैं। और ये दिवेर के युद्ध के बाद से लेकर सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में जब तक इनकी क्या नहीं हो जाती जहांगीर से संधि, तब तक यही राजधानी रहेगी। और देखिए मेवाड़ के बारे में और क्या है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और देखिए। देखो दो चीजों में विद्यार्थी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं। एक तो जो मेवाड़ के शासकों की जो शरण स्थली है, मेवाड़ के शासकों की जो शरण स्थली वो कौन सी है? कुंभलगढ़ है। क्या है? कुंभलगढ़। अब मेवाड़ के शासक पर किसी को भी संकट आता तो वो सीधा कहां भागता? कुंभलगढ़। जैसे मारवाड़ के शासकों पर कोई भी संकट आता तो उनकी शरण स्थली कौन सी थी? बाड़मेर, सिवाना दुर्ग। ठीक है, और मेवाड़ के शासकों की जो संकटकालीन राजधानी, ये अलग-अलग है, आप ध्यान में रखना, बहुत बारीक कंसेप्ट है, अच्छे अच्छे लोग गलत करके आते हैं। संकटकालीन राजधानी है वो कौन सी है? चावंड। ये दोनों भी आपको नोट्स में लिखे हुए मिलेंगे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो ये महाराणा प्रताप है वो कंप्लीट है। यह देखो मैंने यहाँ पर पेज पर आपको अच्छे से समझा दिया। स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताना। वीडियो पसंद आ रहा है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो ये पूरी स्टोरी मैंने आपको समझा दी। अब इसको हम एक बार पढ़ लेते हैं नोट्स में। तो आ जाओ नोट्स पर। देखिए ये नोट्स आज हमने क्या-क्या पढ़ा। देखो महाराणा प्रताप के घायल हो जाने पर झाला बीदा ने मुकुट धारण किया। देखो कल हमने कहां तक पढ़े थे नोट्स? कल हमने यहां पर छोड़ा, ये युद्ध करवा दिया, अब इसके आगे से है आज। ठीक है, तो यहां पर महाराणा प्रताप के घायल हो जाने पर झाला बीदा ने मुकुट धारण किया। बलीचा गांव जहां पर चेतक की समाधि है। अबुल फजल ने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध कहा। अल बदायूनी ने हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध कहा। कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी के युद्ध को मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा। आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव ने हल्दी घाटी के युद्ध को बादशाह बाग का युद्ध कहा।
हल्दी घाटी युद्ध के अन्य नाम क्या हैं? इसे घोड़ों का युद्ध भी कहते हैं, बनास का युद्ध भी कहते हैं, रक्त तलाई का युद्ध भी कहते हैं। शक्ति सिंह का महाराणा प्रताप से भ्रातृ मिलन, मतलब जब उसने अपना घोड़ा दिया, जब mughal सैनिक महाराणा प्रताप के पीछे लगे, जहां चेतक की मृत्यु होती है वहां ये आता है, mughal सैनिकों को मारता है, इनको अपना घोड़ा देता है, दोनों भाई गले मिलते हैं, रोते हैं, वो बात। महाराणा प्रताप ने कोल्यारी गांव में घावों का इलाज करवाया, उसके बाद कुंभलगढ़ चले गए। ये कोल्यारी गांव इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा हुआ। हाथी कौन कौन से थे? लूणा था, एक राम प्रसाद हाथी था प्रताप का, जिसे अकबर ने नाम बदलकर पीर प्रसाद कर दिया था। गजराज, गजमुक्ता, हवाई, ये हाथियों के नाम है। मानसिंह के हाथी का नाम मर्दाना। मान लो एग्जाम में पूछ ले कि गजराज, गजमुक्ता और हवाई और मर्दाना ये कौन थे? हाथी, घोड़े, मुर्गे, तो ध्यान में रहना सही। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी तक अकबर व महाराणा प्रताप के बीच में संघर्ष चलता रहा। पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ छिहत्तर को अकबर स्वयं मेवाड़ आया और उदयपुर पर आक्रमण कर जीत लिया तथा इसका नाम बदलकर मोहम्मदाबाद कर दिया। शाहबाज खान के अभियान। शाहबाज खान के नेतृत्व में कुल तीन अभियान आए जो निम्न प्रकार हैं। पहला अभियान पंद्रह सौ सतहत्तर में कुंभलगढ़ पर आक्रमण किया, किले की घेराबंदी कर ली तथा तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी को शाहबाज खान ने विजय हासिल की। इस युद्ध में भान सोनगरा शहीद हो गया तथा प्रताप पहाड़ियों में चले गए। कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध को सार्वभौमिक युद्ध की संज्ञा दी। दूसरा अभियान असफल रहा, वो पंद्रह सौ अठहत्तर में। तीसरा अभियान भी असफल रहा पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में। इन अभियानों से इन अभियानों में पहले अभियान में शाहबाज खां के आक्रमण के बाद से महाराणा प्रताप गुजरात की तरफ चले गए। वहां चूलिया गांव में इनकी मुलाकात भामाशाह से हुई। भामाशाह ने इनकी हर प्रकार से सहायता की, अतः भामाशाह मेवाड़ का रक्षक कहलाए तथा कर्नल जेम्स टोड ने भामाशाह को मेवाड़ का दानवीर कर्ण का, भामाशाह को मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। इसके बाद में अब कौन आएगा? रहीम खान खाना। अकबर ने अब्दुल रहीम खान खाना के नेतृत्व में पंद्रह सौ अस्सी इक्यासी में अभियान भेजता है, लेकिन अमर सिंह ने शेरपुर में, शेरपुर नाम की जगह थी, में mughal बेगमों को बंदी बना लेता है, लेकिन प्रताप द्वारा शेष सम्मान वापस भेज दिया जाता है। उसके बाद खान खाना बिना अभियान वापस चला गया, फैन हो गया। फिर होता है दिवेर का युद्ध। दिवेर का युद्ध अकबर की तरफ से चाचा आता है इसका सुल्तान खान, और महाराणा प्रताप की तरफ से लड़ता है अमर सिंह, और अमर सिंह जीत जाता है, सुल्तान खान को अमर सिंह मार देता है। और कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा। आगे बात समझ में।
दिवेर के युद्ध से महाराणा प्रताप के विजयों की पुनः शुरुआत होती है। पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक महाराणा प्रताप ने चित्तौड़ को छोड़कर बाकी पूरे मेवाड़ पर क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था। आगे बात समझ में। अकबर ने पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में जगन्नाथ कछावा व सैयद राजू के नेतृत्व में अंतिम अभियान भेजा। यह भी असफल रहा। जगन्नाथ की हो जाती है मृत्यु, वो अपनी मौत ही मरता है। और मांडल में जगन्नाथ कछवाहा की बत्तीस खंभों की क्या बनी हुई है? छतरी। मांडल अलग है, मांडल गढ़ अलग है। मांडल गढ़ में राणा सांगा की आठ खंभों की छतरी है और मांडल में जगन्नाथ कछावा की बत्तीस खंभों की छतरी है। पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी के बाद प्रताप ने अपनी नई राजधानी चावंड को बना लिया और चावंड राजधानी के रूप में सोलह सौ पंद्रह ईस्वी तक रहेगा। और सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में जाकर जहांगीर के साथ क्या हो जाएगी? संधि। और कौन करेगा संधि? अमर सिंह। और ये संधि भी एक सम्मानजनक संधि थी, ऐसा नहीं कि भाई पूरा ही गुलाम ही कर लिया। जैसे महाराणा प्रताप बोल, वो अमर सिंह ने कहा था कि हम मुगलों के साथ कभी भी वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं करेंगे, तो जहांगीर ने बोला कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप शादी नहीं करो तो कोई बात नहीं। समझ गए? ऐसे मतलब उनकी जो छोटी छोटी शर्तें थी वो सारी की सारी मान ली। ठीक है। उन्नीस जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को सत्तावन वर्ष की आयु में, वेरी इंपॉर्टेंट, ये जरूर पूछता है महाराणा प्रताप की, आगे भी पूछी हुई है और भी पूछ सकता है। सत्तावन वर्ष की आयु में धनुष की डोरी चढ़ाते समय प्रताप के घायल हो जाने से मृत्यु हो गई। इनका दाह संस्कार बाडोली गांव में किया गया और बाडोली में जो आठ खंभों की छतरी है वो अमर सिंह द्वारा बनाई गई। प्रताप को हल्दी घाटी का शेर और मेवाड़ केसरी भी कहा जाता है। और प्रताप की राजधानियां देखो, पंद्रह सौ बहत्तर के बाद तो केलवाड़ा थी, हल्दी घाटी के समय गोगुंदा थी, हल्दी घाटी के बाद कुंभलगढ़ थी और दिवेर के युद्ध के बाद में कौन सी थी? चावंड। मेवाड़ के शासकों की शरण स्थली कुंभलगढ़ और मेवाड़ के शासकों की संकटकालीन राजधानी चावंड। ठीक है, और इसी के साथ अपना जो टॉपिक है प्रताप वाला, mughal और प्रताप, ये टॉपिक यहीं पर होता है कंप्लीट। अब हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे मानसिंह। ठीक है, तो ये तीन पार्ट में टॉपिक कंप्लीट हुआ है अपना, कौन सा? ये जो राणा प्रताप वाला, मानसिंह वाला टॉपिक है वो दो पार्ट में कंप्लीट होगा और उसमें उसके बाद में हम राय सिंह और राज सिंह पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से अपने आगे कड़ी से कड़ी जुड़ती रहेगी। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आप पढ़ रहे हो, आपको अच्छा लग रहा है कि भाई कंटेंट अच्छा है, पढ़ाने का तरीका वगैरह जो आपको यदि अच्छे से समझ में आ रहा है, आपको बढ़िया लग रहा है, तो अपने आसपास के लोगों को जरूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आता है तो इसको जरूर से जरूर शेयर करें, अपने आसपास के लोगों को बताएं भी, और व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक आदि जगहों पर शेयर करें। चैनल के बारे में भी लोगों को बताएं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सब्सक्राइब करें। धन्यवाद विद्यार्थियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।